Hello and welcome to AKD study zone. आज की इस वीडियो हम डिस्कस करेंगे लेसन प्लान के बारे में, जो कि आपकी माइक्रो टीचिंग की स्किल है, Skill Of Questioning. तो वहाँ से हमने एक लेसन लिया है इसका, Skill Of Questioning का, जिसमें आपने क्या करना है, चार पांच क्वेश्चन जो बच्चों से पूछने हैं, ठीक है। तो यहाँ से जो लेसन नंबर वन यहाँ पर मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये फिजिकल साइंस का लेसन है, ठीक है। ये सिर्फ एक स्केच है, आपने यहाँ पर समझना है, बनाना अपने अपने तरीके से, ठीक है, क्योंकि सभी कॉलेजेस का अपना अपना मेथड है करवाने का, तो आपने अपने अपने टीचर से कंसल्ट कर लेना कि कैसे इसको बनाया जाए। तो यहाँ देख सकते हैं पाठ्य योजना। सबसे पहले आपने क्या करना है, छात्र अध्यापिका का नाम, यहाँ पर छात्र अध्यापक भी हो सकता है क्योंकि आप अगर लड़के हैं तो छात्र अध्यापक आएगा। उसके बाद अनुक्रम क्रमांक यानी कि रोल नंबर आपका, कक्षा कौन सी क्लास का आपने लेसन प्लान लिया है, विषय विषय आपका भौतिक विज्ञान आ जाएगा यानी कि फिजिकल साइंस। उसके बाद आपके पास उप विषय जो है यहाँ पर चुंबक है, मान लीजिए चुंबक का लेसन लिया है। टाइमिंग आपके पास समय अवधि जो है आपके पास पाँच से दस मिनट रहेगी। दिनांक आपके पास जो भी आपके पास डेट होगी इस दिन की वो डाल सकते हैं। सत्र यानी कि सेशन आपका कौन सा चला है, और पर्यवेक्षिका का नाम यानी कि टीचर का नाम जो है, जो आपके जो सुपरवाइजर होंगे वहाँ उस, उस टीचर का आपने यहाँ पर नाम लिखना है। अब देखते हैं यहाँ पर जो फर्स्ट हमारे पास क्या क्या लिखा होगा, यहाँ पे आप देख सकते हो। शिक्षण बिंदु सबसे पहले आएगा, छात्र अध्यापिका क्रियाएं आएगा, फिर विद्यार्थी क्रियाएं आएगा, छात्र श्यामपट्ट कार्य और कौशल घटकों का प्रयोग, ठीक है। तो छात्र अध्यापक क्रियाएं जो है यहाँ पर आपके पास आ जाएगा कि शुभ मध्याह्न बच्चों। शुभ मध्याह्न लिखने के बाद आपने एक्सक्लामेटरी का साइन लगाना है, बच्चों के बाद भी एक्सक्लामेटरी का साइन ही लगाना है, ठीक है। फिर आप विद्यार्थी क्रिया में देख सकते हैं शुभ मध्याह्न अध्यापिका जी। शुभ मध्याह्न के बाद आपके पास एक्सक्लामेटरी यानी कि ऐसे डंडा लगा करके आपने नीचे बिंदु लगाना है। अध्यापिका जी के बाद या फिर अध्यापक जी के बाद आपका पूर्ण विराम आ जाएगा। अब देखो यहाँ पर लिखा है कि बच्चों एक्सक्लेमेटरी का साइन आ जाएगा। आपने अपने चारों ओर बहुत सी वस्तुएं देखी हैं जो कि लोहे, प्लास्टिक, लकड़ी या किसी अन्य पदार्थ से बनी होती हैं। कुछ ऐसे पदार्थ भी होते हैं जो लोहे को अपनी ओर आकर्षित करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ आपने लिख देख ली, ठीक है। तो बच्चों उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पर नेक्स्ट लाइन में लिखना है। तो बच्चों, या फिर अगर आपके टीचर बोलते हैं साथ में लिख दो तो साथ में लिखना है, अगर बाद में बोलते हैं तो बाद में भी लिख सकते हो। तो बच्चों उसके बाद आपने दोबारा से एक्सक्लेमेटरी का साइन लगाना है। आज हम चुंबक के बारे में पढ़ेंगे, और चुंबक को कैसे लिखना है आपने, इसके नीचे लाइन लगानी है और इन्वर्टेड कोमा इसको क्लोज कर देना है, ठीक है। उसके बाद एक देख सकते हैं आप यहाँ पे कि यहाँ पर आपने देखा कि काफ़ी लंबी लाइन यहाँ पर चली गई, ठीक है, ये आपका काफ़ी ज़्यादा बड़ा चला गया। तो यहाँ पर क्या किया कि यहाँ लिख दिया आपने सभी विद्यार्थी ध्यानपूर्वक सुन रहे हैं, ठीक है, सभी विद्यार्थी ध्यानपूर्वक सुन रहे हैं। और नीचे जैसे देख सकते हैं आप कि जब हमने ये चीज़ लिखी तो बच्चों इसके बाद जो लिखा है आज हम चुंबक के बारे में पढ़ेंगे, तो यहाँ पर चुंबक के बिल्कुल सामने, चुंबक के जहाँ पर चुंबक आया उसके बिल्कुल सामने आपने क्या लिखना है, सभी विद्यार्थी ध्यानपूर्वक सुन रहे हैं और लिख रहे हैं, ठीक है। और इसी लाइन से बिल्कुल नीचे यहाँ जो चुंबक है आपका, चुंबक से एक लाइन छोड़ करके आपने यहाँ पर ब्लैक बोर्ड लगा करके चुंबक लिख देना है, ठीक है। तो ये सही पैटर्न है जो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा। तो चुंबक आपने लिख दिया। उसके बाद अब चुंबक क्या है, अब टीचर ने आपसे क्वेश्चन पूछ लिया कि चुंबक क्या है। यहाँ पर कुछ भी नाम हो सकता है, ठीक है, आप बताइए। मान लीजिए यहाँ पर कोई नाम है, वो नाम आपने लिया, आपके जो ग्रुप का होगा, आप बताइए, ठीक है। तो आपने क्या कि यहाँ पर आप बताइए, और छात्र उत्तर देने में क्या रहा, यहाँ पे असमर्थ रहा, छात्र उत्तर नहीं दे पाया, ठीक है। जब छात्र उत्तर नहीं दे पाया, देखिए यहाँ क्या हो कि उस छात्र ने उत्तर नहीं दिया, छात्र उत्तर देने में असमर्थ। तो यहाँ पर आपने दूसरे बच्चे से क्वेश्चन पूछा, ठीक है। मान लीजिए किसी और बच्चे से आपने क्वेश्चन पूछा, क्वेश्चन पूछने पर जब आप किसी छात्र का नाम लोगे तो वहां पर आपने क्या लगाना है, एक्सक्लेमेटरी का साइन जरूर लगाना है, याद रखना, ठीक है। जैसे यहाँ पर था नाम लिखा था और उसके बाद एक्सक्लेमेटरी का यहाँ पर साइन था। फिर आप देख सकते हैं यहाँ पर, तो उस बच्चे ने क्या किया, आंसर दे दिया कि चुंबक वह पदार्थ है जो लोहे को अपनी ओर आकर्षित करता है। अब ये जो आपके पास घटक आया वो कौन सा घटक आ गया यहाँ पर, पुनः निर्देशन का, ठीक है, कि अगर एक बच्चे ने उत्तर नहीं दिया तो दूसरे बच्चे ने उसका आंसर जो है दे दिया। अब पुनः निर्देशन आपने लिखना कहाँ है, जहां पर आपने दूसरे बच्चे से प्रश्न पूछा है बिल्कुल उसी के सामने वो आपने लिख देना है, ठीक है। तो ये हो गया आपका पुनः निर्देशन। अब आंसर दे दिया। अब आपने क्या किया, अब यहाँ पर क्या लिखा है, हाँ उस बच्चे का नाम लेंगे। अब आप बताइए कि चुंबक क्या है, किस बच्चे का नाम, जो यहाँ पर आपने सबसे पहले पूछा था, ठीक है। उस बच्चे से आपने प्रश्न पूछा, उस बच्चे ने भी अब आंसर दे दिया आपको, चुंबक वह पदार्थ है जो लोहे की, लोहे को अपनी ओर आकर्षित करता है। अब दूसरे बच्चे ने भी इसका आंसर दे दिया जिससे आपने सबसे पहले पूछा था। अब यहां पर टीचर ने क्या दिया, रेनफोर्समेंट दिया आपको कि बहुत अच्छे, बैठ जाइए। ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट। नेक्स्ट हमारे पास है चुंबकीय पदार्थ। अब चुंबकीय पदार्थ के बारे में भी क्वेश्चन पूछा जाएगा कि चुंबकीय पदार्थ किन्हें कहते हैं। यहां पर आपने किसी स्टूडेंट का नाम लिया, आप बताइए, तो यहां पर आपको उत्तर मिला चुंबकीय क्षेत्र में आकर्षित या प्रतिकर्षित होने वाले पदार्थ चुंबकीय पदार्थ कहलाते हैं। तो यहाँ पर बच्चे ने जो है वो आंसर दे दिया, ठीक है। विद्यार्थी क्रियाओं में आप देख सकते हैं आंसर दे दिया। यहाँ पर आप देख सकते हैं चुंबकीय क्षेत्र में आकर्षित होने वाले चुंबकीय पदार्थों के उदाहरण क्या हैं। अब यहाँ पर टीचर ने उसी बच्चे से एक प्रश्न और पूछ लिया और यहाँ पर स्किल कौन सी यूज हो गई आपकी, कौन, कौन सा घटक आपके पास कंपोनेंट यूज हो गया, अधिक सूचना प्राप्ति। तो जहां पर ये क्वेश्चन पूछा दूसरा, बिल्कुल उसी के सामने आपने जो घटक है वो लिख देना, कौशल घटक, ये अधिक सूचना प्राप्ति, मतलब कि और जानकारी प्राप्त करने के लिए प्रश्न जो है बच्चे से पूछा गया।
तो यहाँ पर बच्चे ने आंसर दिया लोहा, निकल और कोबाल्ट इत्यादि। अब टीचर ने दोबारा क्या किया, बहुत अच्छे, बैठ जाइए। तो ये आपका सेकंड क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया। देखिए ध्यान से, चाहे आप वीडियो को रिपीट करके देखें, लेकिन अच्छे से इस लेसन को बनाना, ठीक है। अच्छे से आपने अपने अपने लेसन तैयार करने हैं और एक एक कंपोनेंट का यूज़ कैसे किया जा रहा है वो सब आपने देखना है। और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जो भी नेक्स्ट आने वाली वीडियोज़ हैं उनकी आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे, क्योंकि लेसन प्लान्स अब डेली की डेली आपके पास यहाँ पर मिलेंगे। अब देखिए यहाँ पर दोबारा से नेक्स्ट हम आते हैं यहाँ पर। अब बच्चों, चुंबकीय क्षेत्र में आकर्षित होने वाले चुंबकीय पदार्थ लोहा, निकल और कोबाल्ट इत्यादि हैं। जो ऊपर आपको आंसर मिला था यहाँ पर बच्चे से, ठीक है, वही टीचर ने क्या किया, रिपीट किया। अब सभी ने क्या किया, सभी विद्यार्थी ध्यानपूर्वक सुन रहे हैं और लिख रहे हैं, सभी विद्यार्थी ध्यानपूर्वक सुन रहे हैं और लिख रहे हैं। अब टीचर ने क्या कहा, चुंबकीय क्षेत्र में आकर्षित होने वाली होने वाले चुंबकीय पदार्थ लोहा, निकल और कोबाल्ट इत्यादि। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि चुंबकीय से आपने स्टार्ट कर दिया, तो चुंबकीय जहां पर स्टार्ट है वहां ही आपने ब्लैक बोर्ड लगाना है और वहीं से आपने लिखना है। बिल्कुल सामने देख सकते हैं यहाँ पर, ये देखिए इस तरह से। तो ये सारा लाइन आपने कहाँ करनी है, श्यामपट्ट कार्य में। नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा चुंबक के ध्रुव। तो यहाँ चुंबक के ध्रुव में क्वेश्चन पूछा गया कि चुंबक के ध्रुव कौन कौन से हैं। तो यहाँ क्वेश्चन पूछा, जिस बच्चे से क्वेश्चन पूछा उसके बाद एक्सक्लेमेटरी आप बताइए। छात्र क्या, जो भी छात्र या छात्रा होगा वो उत्तर देने में क्या है, असमर्थ है, उसे उत्तर नहीं आता। तो वो क्या, अब टीचर क्या करेगा कि उससे मिलता जुलता एक क्वेश्चन और पूछ लेगा उसी बच्चे से कि पृथ्वी के ध्रुवों के क्या नाम है। अब बच्चे से प्रश्न पूछा, इसी बच्चे से जिससे पहला प्रश्न पूछा था, इससे पिछले वाला पूछा था, ठीक है, कि चुंबक के ध्रुव कौन कौन से हैं। यहाँ पर क्वेश्चन पूछा, अब उस बच्चे ने उत्तर दिया कि उत्तरी ध्रुव और दक्षिण ध्रुव। अब इसका आंसर उसको आता था, तो यहाँ पर जो स्किल कंपोनेंट यूज हुआ वो कौन सा हो गया, अनुबोधन। तो इसके बिल्कुल सामने आपने क्या लिख देना है, अनुबोधन। इतनी बात क्लियर है। अब उत्तर दे दिया। अब उसके बाद टीचर ने कहा बिल्कुल सही, अब बताओ कि चुंबक के ध्रुव कौन कौन से हैं। अब टीचर ने वही प्रश्न जो है उस बच्चे से पूछ लिया, बिल्कुल सेम वही क्वेश्चन पूछ लिया, इसका आंसर उसको मिल गया। अब बच्चे को हिंट भी मिल गई, सब कुछ मिल गया। अब बच्चे ने उसका आंसर दिया कि चुंबक के उत्तरी ध्रुव और दक्षिण ध्रुव हैं। क्या दिया उत्तर कि चुंबक के उत्तरी ध्रुव और एक तो उत्तरी ध्रुव बता दिया और एक दक्षिण ध्रुव बता दिया। तो इसी तरह से दूसरा क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन भी यहाँ पर कंप्लीट। और टीचर ने क्या किया, शाबाश बैठ जाइए। इतनी बात क्लियर है। अब अगला क्वेश्चन बनता है कि चुंबक के प्रकार। अब चुंबक के प्रकार का भी यहाँ क्वेश्चन पूछा गया कि चुंबक के दो प्रकार कौन कौन से हैं। क्वेश्चन पूछा गया, जिस बच्चे से क्वेश्चन पूछा एक्सक्लेमेटरी का साइन लगाया, आप बताइए। चुंबक के दो प्रकार कृत्रिम और प्राकृतिक हैं। तो ये बच्चे ने आंसर दिया।
अब टीचर ने दोबारा से क्वेश्चन पूछ लिया। अब क्या क्वेश्चन पूछा कि प्राकृतिक और कृत्रिम चुंबक में क्या भिन्नता है। अब यहाँ पर पुनः केंद्रण हो गया, ठीक है, दोबारा से यहाँ पर कौन सी घटक आ गया, पुनः केंद्रण। जब पुनः केंद्रण किया गया तो पुनः केंद्रण आपने बिल्कुल सामने यहाँ पर जब दूसरा प्रश्न पूछा है उसके बिल्कुल सामने आपने क्या कर देना है, पुनः केंद्रण लिख देना है। अब यहाँ पर आ गया प्राकृतिक चुंबक हमें प्रकृति से प्राप्त होते हैं तथा कृत्रिम चुंबक मानव निर्मित होते हैं। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन जो है, क्वेश्चन का आंसर जो है बच्चे ने दे दिया। शाबाश, बैठ जाइए। अब टीचर ने क्या किया, उसी प्रश्न को, उसी प्रश्न का उत्तर दोहराया कि प्राकृतिक जो है वो चुंबक हमें प्रकृति से प्राप्त होते हैं तथा कृत्रिम चुंबक मानव द्वारा बनाए जाते हैं। यहां पर दे दिया। और देखिए यहां पर जहां पर यहां पर जहां पर यह आया कि प्राकृतिक चुंबक हमें प्रकृति, तो इसके सामने आपने क्या किया, सभी विद्यार्थी ध्यानपूर्वक सुन व लिख रहे हैं, सुन रहे हैं व लिख रहे हैं। तो जहां पर प्राकृतिक आया उसके बिल्कुल सामने आपने क्या करना, ब्लैक बोर्ड लगा करके उस चीज को लिख देना है, ठीक है, जितना भी होगा लिख सकते हो। ये देख सकते हैं यहाँ पर पूरा का पूरा आपके पास लेसन प्लान बढ़िया तरीके से चला हुआ है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ लिया गया कि प्राकृतिक चुंबक क्या है। तो प्राकृतिक चुंबक का प्रश्न पूछा गया, प्राकृतिक चुंबक में हमें प्रकृति से कैसे प्राप्त होते हैं। तो नाम ही लिया यहाँ पर, किसी बच्चे का नाम लिया, आप बताइए। तो वहां पर भी क्या हो गया, छात्र जो है उत्तर देने में असमर्थ है। अब यहाँ पर उत्तर देने में असमर्थ है, टीचर ने क्या किया, दूसरे बच्चे से क्वेश्चन पूछ लिया। दूसरे बच्चे ने क्या किया, आंसर दे दिया कि प्राकृतिक चुंबक, प्राकृतिक चुंबक जो है हमें प्रकृति से चट्टानों के रूप में मिलता है। यहाँ पर उसने आंसर दे दिया। अब उसके बाद क्या किया, यहाँ पर अब प्रश्न जो है वो पूछ लिया गया बच्चे, उसी बच्चे से जिससे पहले प्रश्न पूछा था, ठीक है। उसी बच्चे से दोबारा प्रश्न पूछा गया, क्या पूछा गया, हाँ इसी बच्चे का नाम लेंगे जो ऊपर आपने नाम लिया था। अब आप बताइए कि प्राकृतिक चुंबक हमें प्रकृति से कैसे प्राप्त होते हैं। तो यहाँ पर अब उस बच्चे ने आंसर दे दिया कि प्राकृतिक चुंबक हमें प्रकृति से चट्टानों के रूप में प्राप्त होते हैं। अब एक बात ध्यान दे, देने वाली यहाँ पर कि यहाँ पर आपसे बच्चे ने क्या किया, उत्तर देने में क्या था, असमर्थ था। उसके बाद क्या हुआ, दूसरे बच्चे से प्रश्न पूछा गया तो वहां पर कौन सा घटक आ गया आपके पास, कौन सा कौशल घटक आया, पुनः निर्देशन का। तो इस चीज को आपने नोट कर लेना है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर अब, अब नेक्स्ट हमारे पास जो है वो दोबारा से प्रश्न यहाँ पर बोल दिया गया कि बहुत अच्छे बैठ जाइए और ये पूरा आंसर आपका कंप्लीट। अब आ गया यहाँ पर कृत्रिम चुंबक, ठीक है। तो कृत्रिम चुंबक कैसे बनता है, नाम लिया बच्चे का, आप बताइए। तो कृत्रिम, कृत्रिम चुंबक मानव द्वारा लोहे से बनाए जाते हैं। तो यहाँ बच्चे ने आंसर दिया। और ये जो क्वेश्चन था ये कैसा क्वेश्चन था, बिल्कुल सामने आपने लिख देना है कि आलोचनात्मक सृजनात्मक में वृद्धि, कि बच्चे की जो आलोचनात्मक उसकी सोचने समझने की जो शक्ति है उसमें वृद्धि है या नहीं है।
और यहाँ पर आपने लिख दिया बिल्कुल सही, बैठ जाइए, कृत्रिम चुंबक मानव द्वारा लोहे से बनाए जाते हैं। यहाँ पर ये टीचर ने रिपीट किया है। टीचर ने जब रिपीट किया तो उसके सामने आपने लिख दिया सभी विद्यार्थी ध्यानपूर्वक सुन रहे हैं और लिख रहे हैं। तो यहाँ पर जहाँ पर कृत्रिम आपका अक्षर आएगा बस उसी के सामने से आपने क्या करना है, ब्लैक बोर्ड लगा देना है, ठीक है। तो कृत्रिम चुंबक मानव द्वारा लोहे से बनाए जाते हैं, इतना क्लियर है। अब नेक्स्ट हमारे पास क्या आता है यहाँ पे, चुंबकों के बीच आकर्षण। तो चुंबकों के कौन के कौन से ध्रुव एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। तो यहाँ पर जो भी बच्चे का नाम होगा वो आपने लिख देना है, ठीक है। आप बताइए, चुंबकों के विपरीत ध्रुव एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। तो यहाँ पर बच्चे ने उत्तर के दिया कि चुंबकों के विपरीत ध्रुव एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। यहाँ पर आपके पास क्या आ गया, चुंबकों को विपरीत ध्रुव कौन से होंगे। अगला प्रश्न पूछ लिया गया, क्यों क्यों पूछा गया, यहाँ पर अधिक सूचना प्राप्ति के लिए जो है अगला क्वेश्चन पूछ लिया। ये आ गया आपका घटक कि चुंबकों के विपरीत ध्रुव कौन से होंगे जो एक दूसरे को आकर्षित करेंगे। तो यहाँ उत्तर दिया, किसी एक चुंबक का दक्षिणी ध्रुव किसी दूसरे चुंबक के उत्तरी ध्रुव को आकर्षित करेगा। बहुत अच्छे, बैठ जाइए बच्चों। किसी एक चुंबक का दक्षिणी ध्रुव किसी दूसरे चुंबक के उत्तरी ध्रुव को आकर्षित करता है। तो ये टीचर ने क्या किया, रिपीट कर दिया इस क्वेश्चन को, ठीक है। जब टीचर ने इस क्वेश्चन को रिपीट किया तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि लिख दिया कि सभी विद्यार्थी ध्यानपूर्वक सुन रहे हैं और लिख रहे हैं। अब यहाँ पर जहाँ पर एक क्वेश्चन पूछ, क्वेश्चन का आंसर दिया था किसी एक चुंबक, तो बिल्कुल उसके सामने आपने ब्लैक बोर्ड लगा करके लिख देना है किसी एक चुंबक का दक्षिणी ध्रुव दूसरे चुंबक के उत्तरी ध्रुव को आकर्षित करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आपके पास क्या बनता है अब कि चुंबकों के बीच प्रतिकर्षण। तो चुंबकों के कैसे ध्रुव एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं, नाम लिया बच्चे का, आप बताइए। छात्रा उत्तर देने में यहाँ पर क्या हो गई, असमर्थ, या फिर जो भी बच्चा था, छात्र था या छात्रा थी, उसने उत्तर देने में असमर्थ। तो अब यहाँ पर क्या किया गया कि कौन से विद्युत आवेश एक दूसरे की प्रतिकर्षित करते हैं, तो यहाँ पर लिख दिया बच्चे ने कि समान ध्रुव, ठीक है। तो यहाँ पर जब दूसरा प्रश्न पूछा गया तो आपने उसके बिल्कुल सामने के लिख देना है अनुबोधन, यहाँ पर घटक का यूज किया गया, ठीक है। अब यहाँ पर हाँ आप बताइए कि चुंबकों के कैसे ध्रुव एक दूसरे को प्रकर्षित करते हैं। चुंबकों के समान ध्रुव एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं, ठीक है। तो शाबाश, बैठ जाइए। उसके बाद यहाँ पर क्या आ गया देखिए, तो बच्चों, आज हमने चुंबक चुंबक के बारे में पढ़ा कि चुंबक के पदार्थ हैं जो लोहे को आकर्षित करते हैं। इसके दो ध्रुव होते हैं, उत्तरी ध्रुव तथा दक्षिणी ध्रुव होते हैं। ये एक, ये दो प्रकार के होते हैं, कृत्रिम चुंबक तथा प्राकृतिक चुंबक। चुंबकों के समान ध्रुव के बीच प्रतिकर्षण और विपरीत ध्रुव के बीच आकर्षण होता है। तो ये था आपका लेसन नंबर वन, ठीक है। तो इसी तरह से आपने तैयार करना है लेसन। अब इसका जो लेसन कंप्लीट करने के बाद जो है आपके पास यहाँ पर उत्तर तालिका बनती है, मूल्यांकन तालिका जो बनती है वो बनती है इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ पर क्रम संख्या एक दो तीन चार पाँच आ जाएगा। कोशक, कौशल घटक का जो आपने प्रयोग किया, कौन सा कौशल घटक, अधिक सूचना प्राप्ति, अनुबोधन, पुनः केंद्रण, पुनः निर्देशन, आलोचनात्मक, सृजनात्मक में वृद्धि। अत्यधिक न्यून, न्यून में सारे जीरो कर देंगे, अधिक न्यून में एक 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 लिख देंगे, न्यून में दो, औसत तीन, अच्छा चार, उत्तम पाँच और अति उत्तम छः। तो इस तरह से आपने उत्तर सॉरी मूल्यांकन तालिका बनानी है और इसमें आपको टीचर जो है अपने हिसाब से जो है वो रेटिंग देंगे, ठीक है। तो ये था आपके पास लेसन। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लेसन प्लान को समझने में उनकी भी कुछ हेल्प हो सके। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks.